दोस्तों कल रात लाइश्टीमिंग में हमने डाइंग लाइट 2 गेम खेली और लगवग 2-5 गंटा मैंने उस गेम को प्ले किया तो अपना आज मैं आप लोगों से एक्स्पिरियंस शेयर करने आया हूं फर्स्ट इंप्रेशन रिव्यू में क्या आपको ये गेम परचेस करन भी अच्छे से कनेक्ट कर पाएंगे इस गेम से क्योंकि इसका जो गेम प्ले है वह पहले से काफी बैटर इन्होंने कर दिया यहां पर आपको मिली एटेक का ज्यादा यूज करना होगारा मैं कॉम्बेट की बात करूं तो क्योंकि लगबग 2 गंटे की गेलने के बाद भी मुझे एक भी इसमें आर्मर या गन वगरा उन्होंने नहीं प्रोवाइट कराएं लेकिन अगर मिली वेपन्स की बात करें तो यहां पर आपको एक्स और भी मतलब जो बो है बहुत सारे की चीज़े आपको यहां पर देखने को मिलेगी लेकिन अभी जो अगर मैं बो की ब देखने को मिलें तो यह गेम को हाड़ी इस तरह से बनाया गया है कि आप लोगों को मतलब खेलते वे ऐसा लगे कि आप एक एक मिनिट सर्वाइब कर रहे हो गेम में दूसरी बात यहां पर जो इन्वायरमेंट है वो पूरी तरह से नाइट का रखा गया है यानि कि 80% यह आपको डे में मिलेगा तो यहां पर आपको ब्राइटनेस का खास ध्यान रखना है बाकी इस गेम के अच्छी बात यह भी लगी मुझे कि R3 को अगर आप होल्ड करके रखते हैं तो यहां पर आपको चीज़े हाइलाइट हो जाती है यानि कि अगर आपके आसपास कोई जो करना पड़ा R1 पर नॉर्मली जो हम जम्प करते हैं वह X बटन से करते हैं लेकि इसमें आपको R1 से जम्प करना है और उसके पीछे इन्होंने एक लोजिक भी दिया है क्योंकि यहां पर बहुत जादा काम है आपका जम्प कराने का और उसी बटन से आपका यह डोस भी करे आपको गेम को मतलब आप इसकी डिस्क रायंट पर लेकर सोच हुरू हो खेलने के लिए ये डिजिटैली रैंट पर लेना चाहरे हो तो मैं थोड़ा आप लोगों को कम प्रिफर करूंगा आगर आप रैंड पर ले भी रहा थो तो इसे लोंग टम के लिए लेना यानी की minimum एक मंद जो आपको चाहिए इस गेम को अच्छे से प्ले करने के लिए, मलब प्लाइटीनम वगरा जितना टाइम लग जाता है अधर गेम से में अचीव करने में, उतना टाइम आपको इसका स्टोरी मोड कंप्लीट करने में लगेगा, क्योंकि ये गेम है ये ऐसी और स्टार्टिंग में हो सकता है, आपका इंटरस्ट भी इतना क्रेट ना हो, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसकी स्टोरी से गेम कनेक्ट करती है, और बार बार आपको फ्लेश बैक में ले जाती है, वो हम अपने full game वाले review में बात करेंगे लेकिन फिलाल first impression में बस यही बता सकता हूँ कि अगर आपने dying light 1 खेली है तब तो आपको surety इस game को खेलना ही चाहिए लेकिन अगर आपने नहीं खेली है तो मैं आप लोगों को recommend करूँगा कि आप अगर हो सके तो मैं आज भी इस game को continue करूँगा नहीं तो फिर मैं कल तो आपसे surely light streaming में मिलूँगा ही तो अभी rating ही हम बात नहीं करेंगे कि मैं 10 में से इस game को क्या rating देना चाहूँगा बस मैं यही कह सकता हूँ कि आप इस game को play कर सकते हैं अभी collection में रखने वाली है या नहीं है इस बारे में मैं full game review में आपको अच्छे से बता सकता हूँ लेकिन यह game यकिनन खेलने वाली तो जरूर है तो आप इस game को rent पर लेकर खेलेंगे या आप इस game को purchase करेंगे और बाद में resell करेंगे comment करके जरूर बताईए कि आप किस platform पर इस game को खेलेंगे आपको मेरा review अच्छे लागा हो तो इसे वीडियो को like करो share करो और चैनल को subscribe करना मत भूलना और दोस्तों जाते जाते आप लोगों को एक information ओर देते आओं कि नवोकार gamer चैनल पर इसका hdr gameplay बहुत जल्द आने वाला है जिसका link में आपको नीचे description में दे दूँगा तो जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो एक पर checkout ज़रू कर